2024 में ग्रुप डिस्कशन नहीं हुआ था, सिर्फ और सिर्फ आपका पर्सनल इंटरव्यू हुआ था। NIFT राउंड टू की मैं बात कर रहा हूँ, स्पेसिफिकली M.Des के लिए। ऑल्दो किसी भी जो भी आपके मास्टर्स की स्ट्रीम है तो किसी भी स्ट्रीम में वहाँ पे ग्रुप डिस्कशन नहीं हुआ था, सिर्फ और सिर्फ पर्सनल इंटरव्यू हुआ था। एंड पोर्टफोलियो आपको लेके नहीं जाना होता, वो आपसे पोर्टफोलियो के बारे में नहीं पूछते, मत ले जाओ, कुछ फायदा नहीं है। ऑल्दो अगर वहाँ पे मेंशन है पोर्टफोलियो लाओ तब तो आपको ले जाना पड़ेगा, बट अगर मेंशन नहीं है वो नहीं पूछते। अगर आप होशियार बनने की सोचते हो और सोचते हो कि मैं उनको जबरदस्ती दिखा दूंगा तो यार पोर्टफोलियो आपका बाहर ही रखवा दिया जाता है। तो जो भी बच्चे पोर्टफोलियो लेके आए थे थैली में भर भर के या अपनी फाइल केस जो भी वो लाए थे वो बाहर छोड़ दिया था, अंदर आपको ले जाना अलाउड नहीं होता, आप कितनी उनसे रिक्वेस्ट कर लो। जब आपका स्टेज वन क्लियर हो जाता है, यानी कि आपका रिटन एग्जाम क्लियर हो जाता है, तब आप स्टेज टू के लिए क्वालिफाई हो जाते हो एंड आपको ऑफलाइन इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है न्यू दिल्ली में, जो कि NIFT के सेंटर नहीं बुलाते हो, कोई अलग एक सेंटर होता है, वहां पे आप जाके अपने इंटरव्यू देते हो। इंटरव्यू आपका दो से तीन दिन चलता है, डिपेंडिंग कितने बच्चों का क्लियर हुआ है। तो जैसे हमारा तीन दिन चला था एंड हर दिन चार स्लॉट हुए थे, सुबह आठ बजे, दस बजे, बारह बजे, दो बजे, एंड हर एक स्लॉट में लगभग हंड्रेड या उससे थोड़े बहुत कम बच्चे होते हैं, तो भीड़ बहुत ज़्यादा होती है। तो इसलिए मैंने कहा था ज़्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है अगर आप स्टेज टू के लिए क्वालिफाई कर गए हो तो बहुत सारे बच्चों ने करा है और वहाँ भीड़ देख के आप हैरान होने वाले हो। फिर कुछ पेपर वर्क्स होते हैं वहाँ पे एंड आपको वेटिंग के लिए बिठाया जाता है। फिर धीरे धीरे करके वो बच्चों को बुलाते हैं, आपको रोल नंबर दे दिया जाएगा, उसके हिसाब से आपको इंटरव्यू पैनल अलॉट होता है। तो उनके पांच छह इंटरव्यू पैनल होते हैं I think, and her interview panel में डिपेंड करता है किस तरह के टीचर्स हो। किसी पैनल में तीन टीचर्स बैठे होते हैं, किसी पैनल में चार टीचर्स बैठे होते हैं। तो कोई पैनल आसान क्वेश्चन भी पूछ सकता है, कोई पैनल मुश्किल क्वेश्चन भी पूछ सकता है, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते, उसमें आप कोई कंप्लेन नहीं कर सकते। कोई पैनल ज्यादा टाइम भी लगाता है, कोई पैनल कम टाइम भी लगाता है इंटरव्यू लेने में। जैसे कि हमारा पैनल था वो दस से पंद्रह मिनट में छोड़ रहा था या उससे जल्दी छोड़ रहा था, बाकी पैनल हो सकता है बीस मिनट ले लें या ट्वेंटी फाइव मिनट्स या थर्टी मिनट्स भी ले सकते हैं। उसमें आप ये चीज प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है। अगर इतना टाइम ले रहे हैं तो आपको देना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है आपका जल्दी हुआ तो खराब हुआ या अच्छा हुआ, या आपको बहुत लंबा चला तो आप इतने अच्छे थे आपको और जानना चाह रहे थे, या फिर आप इतने खराब थे कि आपको जानबूझ के टॉर्चर कर रहे थे, वो चीज आपको नहीं पता, वो चीज आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हो। कुछ कॉमन क्वेश्चन जो कि पूछे जाते हैं NIFT इंटरव्यू में वो होते हैं कि आप NIFT M.Des में क्यों आना चाहते हो, मास्टर्स क्यों परस्यू करना चाहते हो, आपकी बैचलर्स किस चीज में थी, किस तरीके से आप अपनी बैचलर्स की लर्निंग को मास्टर्स में लाओगे, आप कहाँ से हो, आपकी क्या हॉबीज हैं, आप जहाँ से भी हो आपकी प्लेस में वहाँ पे क्या ऐसा खूबी है, किस वजह से वो फेमस है, आप design का फ्यूचर क्या देखते हो। मैं M.Des का था लेकिन मुझसे फैशन design का पूछ लिया कि फैशन में आपको क्या लगता है आगे क्या फ्यूचर है या समथिंग लाइक दैट, या टेक्नोलॉजी प्लस फैशन उसका क्या फ्यूचर आपको दिख रहा है। क्वेश्चन आप रट नहीं सकते, वहाँ पे ज्यादा आप स्मार्ट नहीं बन सकते, जो आप हो आपको वो दिखाना है। अगर आप चाहते हो आपका इंटरव्यू अच्छा हो तो ये जो कुछ बेसिक क्वेश्चंस हैं इनके ऊपर अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, साथ ही साथ अपनी नॉलेज गेन कर लो design के बारे में ओवरऑल। जो क्वेश्चंस नहीं आते वहाँ पे आप सिंपल कह सकते हो उसके बारे में मुझे आइडिया नहीं है, ठीक है, ये भी आपका कॉन्फिडेंस शो करेगा कि मुझे नहीं पता तो मैं इसमें नहीं बोलना चाहूंगा। फालतू में वहाँ पे ओवर स्मार्ट बनने की जरूरत नहीं है, टीचर्स हैं वो पकड़ लेते हैं। एंड कोई सा भी इमेच्योर आंसर देने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा सोच समझ के भी देना है। जो भी कोर्स में आप अप्लाई कर रहे हो उसके बारे में अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि ये one of the most common question है जो कि पूछा जाता है। ऑल्दो मुझसे नहीं पूछा गया था, मैं बहुत अच्छे से पढ़ के गया था बट मुझसे नहीं पूछा गया, बट ये एक ऐसा क्वेश्चन है इसके बारे में आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए कि मैं ये क्यों कर रहा हूँ और इससे मेरी क्या हेल्प होगी। अगर आप में वो क्लैरिटी है तो आप फिफ्टी बच्चों से आगे आ चुके हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे पढ़ के नहीं आते, कोर्स के बारे में पढ़ के नहीं आते, वो मजे में आते हैं। अगर आप कोई जॉब करके आ रहे हो या आपका कोई वर्क एक्सपीरियंस रहा है तो उसके अराउंड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि इसमें आपने क्या करा, इसमें क्या ख्याल है। और बहुत हो सकता है जनरल एक सिर्फ और सिर्फ कन्वर्सेशनल टाइप ही आपका इंटरव्यू हो, ऐसे कोई हार्ड एंड फास्ट क्वेश्चन नहीं पूछेंगे कि वो क्वेश्चन करेंगे और आप आंसर करोगे। हो सकता है कन्वर्सेशन के फॉर्म में ही आपका इंटरव्यू फ्लो करे, तो वो आई थिंक एक आइडियल स्टेज होती है इंटरव्यू जहाँ पे आप एक अच्छी कन्वर्सेशन बिठा पा रहे हो। फिर आपका इंटरव्यू खत्म हो जाता है, आप बाहर आते हो एंड अपना बैग उठा के आप घर चले जाते हो, and that's it for stage two. ज्यादा आई डोंट थिंक इसमें कोचिंग लेने की या ज्यादा क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने की जरूरत है। ऑलरेडी आई थिंक youtube पे एनफ वीडियोस पड़ी हैं जहाँ पे आपको क्वेश्चंस का आइडिया लग जाएगा जिस तरीके पूछे जाएंगे। ऑल्दो इंटरव्यू में इतने टफ क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, ज्यादा टेक्निकल क्वेश्चन पे वो नहीं जाएंगे, कैजुअली रखेंगे। और अगर चले भी गए और आपको नहीं आइडिया तो आप नो बोल सकते हो कि यार इसका मुझे नहीं पता, यार तो नहीं बोलोगे ऑब्वियसली, सर या मैम इसका मुझे नहीं पता, I am so sorry, but मैं जाऊंगा तो जरूर मैं पता करूंगा। क्योंकि मैंने देखा है बच्चे ज्यादा प्रिपेयर करते हैं, उल्टी सीधी कोचिंग में चले जाते हैं एंड वो कोचिंग वाला उनको कंफ्यूज कर देता है, बहुत मुश्किल क्वेश्चन पूछ पूछ के उनको लगता है पता नहीं क्या ही होगा, क्या ही होगा, क्या ही होगा। ऐसा कुछ नहीं होता यार। जो बच्चे बहुत मजे से जाते हैं ना, जिन्होंने घंटा कुछ नहीं पढ़ा होता बट उनका काम अच्छा होता है, वो अपने आप में कॉन्फिडेंट होते हैं, उनका इंटरव्यू मच बेटर जाता है एज कम्पेयर टू दोज जो कि आपका इतनी प्रैक्टिस करके आ रहे हैं क्वेश्चंस की कि ऐसे बोलेंगे, ये बोलेंगे, वो बोलेंगे। नहीं, चिल करके बोलना। आपको अगर प्रैक्टिस करनी है तो आप अपना कैमरा ऑन कर सकते हो, फ्रंट कैमरा, एंड फोन पे रिकॉर्ड कर सकते हो अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो। इससे बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी। फिर आप अपनी भी परफॉर्मेंस को जज कर सकते हो कि मैं मैंने कितना अच्छा बोला हूँ, कितना अच्छा नहीं बोल रहा। थोड़ी सी स्माइल रख के बोल सकते हो और अपने आप को थोड़ा सा अच्छा वेल ग्रूम करके जा सकते हो। बाकी कोई टैक्टिक्स वहाँ पे अप्लाई नहीं होती कि मैं कपड़े इस तरह के पहन के जाऊंगा, ये पहन के जाऊंगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। नॉर्मल कपड़े, बहुत अतरंगी लोग कपड़े पहन के आते हैं, बहुत नॉर्मल पहन के आते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बट आप क्या कंटेंट पेश कर रहे हो, आप क्या इन्फॉर्मेशन पेश कर रहे हो, उनको आपसे बात करने में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा, लग रहा है कि नहीं लग रहा कि इसके आंसर्स बढ़िया हैं, उस चीज़ से ज़्यादा फर्क पड़ता है। एंड मैंने ये भी चीज़ देखी कि ज़्यादातर सबके जो मार्क्स थे वो सेम ही दे दिए गए थे, कुछ बच्चों के कम थे बट ज़्यादातर जो भी कॉमन आ रहे थे कि हाँ ठीक है, बढ़िया है, ठीक मतलब नॉर्मल है, उन सबके एक सेम ही रेंज में मार्क्स उनको अलॉट कर दिए गए थे। तो ज़्यादा आपको डरने की जरूरत नहीं है। बस उनसे बहस नहीं करनी, उनके सामने ओवर स्मार्ट नहीं बनना। कुछ बच्चों को स्कूल टाइम से आदत होती है टीचर से बहस करने की, मत करो। उसके हाथ में आपके मार्क्स हैं, वो अगर गधे को शेर कह रहा है, कहो बिल्कुल सही कह रहे हो आप, बिल्कुल सही कह रहे हो, मैं अग्री करता हूँ उस चीज़ से। अनलेस अनटिल वो कोई डिबेट कर रहा है तो बात अलग हो जाती है डेफिनेटली, बट अगर आप उसकी किसी चीज़ से अग्री नहीं कर रहे तो ज़्यादा मुंह मत खोलो, मेरी एडवाइस रहेगी, ज़्यादा उनका दिमाग खराब मत करो, बिकॉज यू नेवर नो सामने वाला कब चढ़ जाए और कब आपके मार्क्स कम कर दे। दैट्स वाई मैं ये कह रहा हूँ। So that's it for this video, all the best for your stage two. आगे का अगर आपको जानना है एडमिशन प्रोसेस क्या होता है तो आप नीचे कमेंट डाउन करके मुझे बता सकते हो, मैं उसकी ऊपर वीडियो बना दूंगा। थोड़ा टिपिकल होता है nift का वैसे, जैसे कि करंटली हमारी काउंसलिंग अभी चल रही है। तब तक के लिए मिलता है आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Stay tuned, bye bye.